नमस्कार, सुस्वागतम, अभिनंदन। मैं Sarita Gupta, astrologer, numerologist, vastu consultant, आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं बात करूंगी ब्रह्मस्थान। ब्रह्मस्थान के दोष क्या नुकसान लाते हैं वास्तु के अनुसार, ब्रह्मस्थान के दोष को कैसे ठीक करें और किस तरीके से उनको हम ठीक करके अपने सुखद जीवन की कामना कर सकते हैं ताकि धन, मन और तन तीनों तरफ से हम खुशी रहें। क्या कारण होता है, क्या दोष होते हैं, आइए जानते हैं। ब्रह्मस्थान के दोष की वजह से काम में दिल ना लगना, आलस का भरा होना या काम को टालने की आदत, पुराना होने पर बहाने बनाना, थकावट फील करना, ये सब जो है वास्तु दोष के कारण हो सकते हैं। धन का नुकसान, पैसे के नुकसान, कार्यों में परेशानी, घर परिवार में लड़ाई झगड़ा। किसी ब्रह्मस्थान होता क्या है पहले ये जानते हैं। किसी भी प्रॉपर्टी या भूखंड का जमीन के मध्य भाग को ब्रह्मस्थान कहा जाता है। वास्तुशास्त्र में दसों दिशाओं से युक्त किसी भी घर में एक वास्तु पुरुष की कल्पना की जाती है जिसकी नाभि ठीक मध्य भाग में आती है और घर का सबसे ऊर्जावान स्थान भी यही होता है। एक जो एटॉमिक पावर होती है, यानी जो पावर निकलती है वो सकारात्मक निकलनी चाहिए, क्योंकि पूरे घर की सकारात्मक ऊर्जा का संचार यहीं से होता है। इसलिए हम देखेंगे प्राचीन काल में मध्य स्थान को खुला रखते थे और साफ भी रखा जाता था। आज भी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स, होटल्स वगैरह में आप जाओगे तो वहाँ पर ब्रह्म स्थान को खाली छोड़ते हैं, क्योंकि अगर किसी भवन का मध्य भाग में अगर कुछ हैवी कुछ बना हुआ है, गड्ढा है, बोरिंग है या फिर उठा हुआ है, यहाँ पे भारी ऑब्जेक्ट्स है, तो वहाँ से पॉजिटिव एनर्जी की जगह नेगेटिव एनर्जी यानी नकारात्मक ऊर्जा निकलनी शुरू हो जाती है। तो इस स्थान के लिए हमें सबसे पहले अगर घर बना रहे हैं या ले रहे हैं या जो भी आप रह रहे हैं, आपको क्या सावधानी बरतनी है, हमेशा ब्रह्म स्थान को खुला हुआ साफ रखें, क्योंकि बड़ी-बड़ी बिल्डिंग जैसा मैंने बताया, होटल वगैरह जो भी बनते हैं जैसे उसमें ध्यान रखते हैं और पहले भी ध्यान रखा जाता था, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव पॉइंट है। जैसे कि व्यक्ति का पेट खराब होता है तो सब कुछ खराब होता है, ऐसे पांच एलिमेंट में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है ब्रह्म स्थान। अगर यहाँ पर जो है अगर पॉजिटिव एयर नहीं आ गई तो वहाँ पे दिक्कत आ सकती है। यहाँ पर क्या-क्या नहीं होना चाहिए ये जानते हैं। सेप्टिक टैंक, भूमिगत पानी की टंकी, खंबा, सीढ़ियाँ या बीम का निर्माण जो है यहाँ पर ना करें। अगर मध्य भाग में किचन है तो उस घर में भोजन खाने वाले व्यक्ति किसी न किसी रोग से परेशान होते हैं, उनका पेट खराब रहता है, उन उनमें आपस में लड़ाई झगड़ा, सामंजस्य और जो है धन की कमी देखी गई है। अगर मध्य भाग में वहाँ सीढ़ियाँ बन गई ब्रह्मस्थान में तो मानसिक और आर्थिक परेशानियाँ पीछा नहीं छोड़ती, सारा पैसा दवाइयों में चला जाता है और तरक्की के रास्ते खराब हो जाते हैं। क्या उपाय करें अगर इनमें से कुछ कुछ चीज़ें आपके यहाँ तो जानते हैं। सबसे पहले आप वहाँ पर हवन कराएं।
हवन कराने के बाद अगर वहाँ पे कोई जलीय वस्तु है तो उसको तुरंत हटा दें। बोरिंग या गड्ढा है तो उसको बालू मिट्टी से बंद कर दें। बालू मिट्टी से बंद करने का मतलब है वो जितना भी अतिरिक्त पानी होगा फिर वो सोख लेगा, वहाँ पे पानी का कुछ भी नामो निशान नहीं होना चाहिए। वहाँ पर साइड में आप पीले रंग के पुष्प वाले पौधे लगा सकते हैं, क्योंकि पानी और अग्नि के स्थान से इसको दूर रखना है। अगर वहाँ पे पिलर है तो उसकी एनर्जी को शिफ्ट करने के लिए वहाँ पर पिरामिड्स लगा सकते हैं या वहाँ पर पेंट करके भी इसको छुटकारा पाया जा सकता है। पिलर्स पे आप कमल के फूल जो है आप लगा सकते हैं, वहाँ पे मिरर रेमेडी है वो कर सकते हैं। इस तरह से बहुत सारी रेमेडी है जिनको करके हम अपने घर के ब्रह्म स्थान के दोष को दूर कर सकते हैं। कुछ चीज़ों को बिल्कुल हटाना पड़ेगा और कुछ चीज़ें जो है रेमेडी के द्वारा ठीक हो सकते हैं। तो एक वास्तु विशेषज्ञ, वास्तु कंसल्टेंट जज कर पाएगा कि किस तरीके से वहाँ पे लाइटिंग करनी है, किस तरह से वहाँ पे उसको खुला रखना है, ताकि आप जान पाएँ। आप भी जानना चाहते हैं ब्रह्म स्थान के बारे में कुछ और तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। परामर्श के लिए जो है पूछ सकते हैं और इस वीडियो से रिलेटेड जो भी आपको कोई सवाल है वो भी आप पूछ सकते हैं। अंत में लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई वीडियो नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।